गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक तो water conservation and soil conservation दोनों की जो है इसके बारे में मैं आपके इस स्क्रीन के साथ मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ है जिसके द्वारा हम वाटर शेड का काम कर सकते हैं, वाटर शेड मैनेजमेंट का काम कर सकते हैं। और दूसरा ये है कि यहाँ पर जो पिक्चर आपको नज़र आ रहा है Ridge To Valley है। रिज मीन्स हाइट पे जो छोटे-छोटे माउंटेन्स होते हैं, जो हिल्स होती है, उनसे काम शुरू किया जाता है, क्योंकि बरसात का पानी जो होता है, रेन वाटर को हमको कैसे भी करके बचाना है। गांव का पानी गांव में, शहर का पानी शहर में, ज़मीन का पानी ज़मीन में, खेत का पानी खेत में, इस कॉन्सेप्ट को लेके चलना है। तो देखिए ये गांव के बाहर की जो वेस्टलैंड है वो है, और उसमें ये सब इस तरीके के जो हिल्स हैं वो है, और गलीज़ है। फिर एक Ridge To Valley से जो पानी ऊपर गिरता है बरसात का, वो बह के ड्रेनेज के रूप में बाहर आता है और एक स्ट्रीम बनाता है, नाला बनाता है। तो हम क्या-क्या कर सकते हैं, देखिए हम लेफ्ट हैंड साइड से चलते हैं। इस पे हमने क्या किया है, कंटूर ट्रेंचिंग कर रखी है। ट्रेंचिंग मीन्स इस तरीके से इसमें ऊपर से लेके पूरे चारों तरफ उस पहाड़ पे एक एक दो दो फीट की ट्रेंच डिग आउट की है, खोदी गई है और उनमें डिस्टेंस रखी है ताकि पानी जो ऊपर गिरे, बिल्कुल स्लोप है वो, तो वो पानी उसमें रुकता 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 आता है और नीचे फिर आप एक बड़ी कंटूर इसमें खोद सकते हो। और यहाँ पर देखिए नीचे फील्ड्स है, तो जितना पानी, जितनी देर पानी जो है बरसात का पानी रुकता है उतनी देर वो शॉक होता है, ज़मीन के अंदर उतरता है। और दूसरा देखिए ये एक पहाड़ लेफ्ट हैंड साइड में है और इसके बाद में एक और पहाड़ है, उसके पीछे एक और पहाड़ दिख रहा है जहाँ हमने प्लांटेशन कर दिया है। प्लांटेशन करने से क्या है कि उस पहाड़ का जो सॉइल इरोजन होता है, सॉइल इरोजन होता है, उसको रोका जा सकता है। फिर आप देखिए कि इन दोनों पहाड़ों के बीच में एक गली है, इस गली में से पानी इकट्ठा होकर बह के आता है। तो हमने क्या करा, बोल्डर से उसको चेक कर दिया है। ये बोलता है गली चेक बोलते हैं इसको। इसमें भी जितनी देर पानी रुकेगा, ऐसे अगर ये बहुत लंबी रीज है तो इसमें जगह जगह आपको गली चेक करना पड़ेगी बोल्डर से। गेबियन स्ट्रक्चर भी आप बना सकते हैं और इस तरीके से आप कर सकते हैं। अब देखिए सेकंड नंबर के जो मिडिल वाला जो हिल्स है उसमें देखिए हमने प्लांट्स लगाए हैं। ये प्लांट्स लगाए हैं, थोड़े पौधे बड़े हैं, ये झाड़ियाँ हैं, ताकि ये पानी जो है इनको रोक सके और इसकी जो है सॉइल एरोजन रुके। और नीचे आप देखिए ब्लैक कलर में एक बिल्कुल सर्पिलाकार वलयकार पूरे उसमें एक ट्रेंच है, इसको कंटू ट्रेंच बोलते हैं। और जितना भी पानी इसका रुकेगा वो इस ट्रेंच में आके रुकेगा और वो पानी इस नाली के थ्रू पूरे में होगा और शोक होगा अंदर। ठीक है, अब नीचे इधर देखिए, ये है आपका फोडर डेवलपमेंट। नेक्स्ट में हमने क्या किया है कि यहाँ पर ट्रेंचेस खोदी और हमने ग्रास वो किया प्लांटेशन। और ग्रास के कारण क्या है कि ग्रास प्लांटेशन करने से सॉइल एरोजन रुक जाता है। इधर भी जो पीछे एक बैक साइड में छोटी हिल नज़र आ रही है, उसमें भी हमने क्या है कंटू ट्रेंच डाल रखे हैं और यहाँ जो है हमने इसमें प्लांटेशन कर रखा है। और इधर जो इससे जो एक स्ट्रीम आ रहा है Ridge To Valley में, Ridge To Valley में स्ट्रीम आ रहा है, उस पर एक छोटा सा स्टॉप डैम बना दिया है, पानी रुकता है, खेतों की सिंचाई हो सकती है उससे। और इस तरीके से हम डिफरेंट एक्टिविटीज़ करके डिफरेंट स्ट्रक्चर बना के छोटे-छोटे उस तरीके से हम भूजल संरक्षण और मृदा संरक्षण और सॉइल कंजर्वेशन ये सारा काम कर सकते हैं हम। और इस तरीके से अगर हर गांव में ये काम किया जाए तो ये बिल्कुल अच्छा है। जल ग्रहण प्रबंधन क्षेत्र विकास कार्य 1996 से पूरे भारतवर्ष में हुए थे और इसमें बहुत अच्छे काम हुए। सरदारपुर तहसील में, धार ज़िले में भी सरदारपुर जितने भी ब्लॉक्स हैं वहाँ सब दूर Milli Watershed हुए और Milli Watershed के अंतर्गत बहुत सारा काम हुआ है। ये सारा काम हुआ। सरदारपुर में 39 विलेजेस थे, जिसमें ड्रॉट DPEP के थे 14 और EGS के थे ज़्यादा। इस तरीके से 39, ये इस तरीके से ये काम आप कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका, और ऐसी ड्राइंग आप बना सकते हैं। YASH 2021 के अंतर्गत राष्ट्रीय विज्ञान प्रौद्योगिकी संचार परिषद और साइंस सेंटर ग्वालियर भोपाल, उनका जिला समन्वयक Sushil Kumar Jain आपके सामने ये इसलिए लाया है कि YASH 2021 के अंतर्गत आप इस तरीके की गतिविधि कर सकते हैं और बच्चों को जागृत कर सकते हैं, बता सकते हैं कि किस तरीके से ग्रामीणों को आप सामुदायिक स्तर पर इसको सिखा सकते हैं। तो धन्यवाद।